आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झटपट से बन जाने वाला अंडा का कबाब। बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही लाजवाब लगता है। तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ निखत और आप देख रहे हैं KitchenHub. सबसे पहले मैंने बॉयल अंडे को हाफ हाफ काट लिया और इसमें ऐसे छोटे छोटे से कट्स लगा लिए हैं ताकि फ्लेवर अंदर तक जाए। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को पेस्ट बना लिया है मिक्सी के जार में पीस कर, बगैर पानी का पीसा है मैंने। और हाफ टी स्पून अदरक लहसुन डालेंगे इसमें। यहाँ पे हम कबाब के लिए मसालों को तैयार कर रहे हैं। तो एक आधी छोटी चम्मच मैंने हल्दी लिया है, एक टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर और अब डालेंगे एक टीस्पून ज़ीरे का पाउडर, क्वार्टर टीस्पून मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर मिक्स कर दिया है। तीन मिर्चों को मैंने क्रश कर लिया है, हरी मिर्चें इसे ज़रूर डालिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब हम इसमें नमक डालते हैं। नमक हमें इसी पॉइंट पे स्वाद के अनुसार डालना है। नमक इस पॉइंट पे आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है क्वार्टर टीस्पून गरम मसाले का पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, ये ऑप्शनल है, अगर हो तो डालिएगा, इससे कलर अच्छा आता है। तो सभी मसालों को हम मिक्स कर लेंगे। ये अंडा का कबाब बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम मेहनत से बन के तैयार होता है और बहुत ही टेस्टी। तो देखिए ऐसे हमें एक अंडे का पीस लेकर उस पर ऐसे मसालों को लगा लेना है और फिर हमें इसे पकाना है। तो यहाँ पे मैंने पैन पैन में तेल ले लिया हुआ है। मैंने तेल सरसों का तेल लिया है, आपके पास जो हो वो ले सकते हैं। और ऐसे ही एक एक करके हम मसालों में लपेट लपेट के अंडे को डालते जाएंगे। पूरा पैन नहीं भरेंगे, कुछ जगह बाकी रहने देंगे, क्योंकि अगर इसमें जगह कम होगी तो इसे चलाने में परेशानी होगी, फिर हमारे अंडे जो है वो टूटने लगेंगे। तो हम इसमें जगह बाकी रहने देंगे और ऐसे ऐसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे, नहीं तो मसाले जो है नीचे से जलने लगते हैं। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक मसाले अच्छे से ना पक जाए, एक अच्छा गहरा कलर ना आ जाए तब तक पकाना है। थोड़ा सा मसाला पक चुका था तो मैंने इसे पलट लिया है और अब ये बिल्कुल तैयार है। तो इसे हम बाहर निकाल लेंगे। मसाले बहुत अच्छे से पक चुके हैं। मैंने इसे बाहर निकाल लिया और दूसरा बैच भी मैंने डाल दिया है। तो देखा कितना आसान है इस रेसिपी को बनाना और खाने में एकदम टेस्टी लगता है। आप इसे पूड़ी, पराठे, रोटी या फिर दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये हर चीज़ के साथ परफेक्ट बैठता है। आप इसे मेहमानों को भी खिला सकते हैं।
तो झटपट से बन जाने वाली रेसिपी हमारी बन के तैयार है। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बेहतरीन आया है। तो मैंने कर लिया है डिश आउट और आप देख लीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलिएगा और रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी को ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।